गोंदिया शहर में एक तरफ से दूसरी तरफ जाने के लिए फ्लाई और ब्रिज के अलावा दूसरा मार्ग सिर्फ अंडरग्राउंड रोड है। दिन भर में लगभग दस हजार लोगों का यहाँ से आवागमन होता है। बारिश की वजह से अंडरग्राउंड रोड पर हमेशा ही पानी भरा रहता है एवं उस रोड पर बड़े-बड़े गड्ढों का निर्माण हो गया है। यहाँ के स्थानीय पार्षद लोकेश कल्लू यादव ने कई बार इस परेशानी को लेकर गोंदिया शहर नगर परिषद सीओ एवं अध्यक्ष को अवगत कराया, लेकिन नगर परिषद प्रशासन इस समस्या पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है, जिससे हर आए दिन यहाँ पर रोज एक एक्सीडेंट हो जाता है, जिसके कारण जनता की परेशानियों को देखते हुए पार्षद लोकेश कल्लू यादव ने अपने खर्चे से सीमेंटीकरण करके इस रोड को दुरुस्त करवाया और नगर परिषद प्रशासन से अपील की कि प्रशासन अपनी कुंभकर्णी नींद से जाकर इस रोड को दुरुस्त करवाए। बीसीएन न्यूज के लिए गोंदिया से हर्षद चूटे की रिपोर्ट।